मैदान और निवासी। उत्तर के विशाल मैदान में पश्चिमी उत्तर प्रदेश के जनजीवन को समझने के लिए बुलंदशहर के एक गाँव के लोगों का रहन सहन वहाँ की बसाहट, व्यवसाय और आर्थिक विकास का अपने गाँव से तुलनात्मक अध्ययन करने का प्रयास करते हैं। बुलंदशहर का यह गाँव मीरपुर गंगा यमुना के मैदान में स्थित है। यह गाँव नदियों द्वारा लाई गई जलोढ़ मिट्टी पर बसा है। यहाँ के 75 प्रतिशत लोग कृषि पर आश्रित हैं। मैदानों की भौगोलिक परिस्थितियाँ सघन कृषि के लिए अनुकूल हैं। रबी और खरीफ की भरपूर फ़सलें उगाई जाती हैं। कृषि के साथ साथ यहाँ के लोग पशुपालन भी करते हैं। मीरपुर बहुत पुराना गाँव है। यहाँ की जनसंख्या 1861 में चार सौ इक्यावन थी, जबकि 2011 में दो हज़ार दो सौ उन्यासी हो गई। यहाँ के जनाधिक्य की सघनता के कारण यहाँ सघन खेती होती है। यहाँ खेती के लिए सिंचाई प्रणाली भी विकसित है। मैदानी भाग में सिंचाई की आधुनिक प्रणाली विकसित है, जबकि पठारी क्षेत्रों में सिंचाई की सुविधा कम विकसित है। मीरपुर गाँव का पूरा कृषि भूभाग सिंचाई सुविधाओं से भरा है। इस गाँव में लघु किसान की संख्या अधिक है, भूमिहीन मजदूर भी अधिक हैं। रोज़गार की कमी के कारण से कम मजदूरी पर भी खेतों में काम करने के लिए तैयार होते हैं। मीरपुर गाँव में डेयरी एवं अन्य रोज़गार। मीरपुर के कई परिवार का सामान्य व्यवसाय डेयरी है। अपने यहाँ के दूध और दूध से बने उत्पाद को नज़दीकी शहर या कस्बों में बेचना इनका प्रमुख उद्देश्य होता है। डेयरी के अलावा यहाँ के लोग जीविकोपार्जन के लिए अन्य कार्यों में लगे हुए हैं। छोटे छोटे दुकानदार शहरों से सामान लाकर यहाँ दुकान लगाकर अपना व्यवसाय करते हैं। सामान्यतः इस प्रकार के कार्यों में अन्य क्षेत्र के लोग भी लगे हुए हैं। यातायात के साधनों से यह गाँव बुलंदशहर से जुड़ा हुआ है। इसके कारण यह गाँव सर्वसाधन युक्त है। लेकिन पठारी क्षेत्रों में ऐसी सुविधाओं के अभाव के कारण अधिक विकास संभव नहीं हो पाया है। आप जहाँ निवास करते हैं, वहाँ की भूमि की बनावट, खेती, वर्षा रहन सहन और व्यवसाय आदि से तुलना करने का प्रयास कीजिए एवं अंतर के कारणों का पता कीजिए।